हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के भौतिक विज्ञान अभ्यास एक में एनसीईआरटी प्रश्नों के बारे में अध्ययन करेंगे। पिछले भाग में प्रश्न नंबर एक से लेकर के प्रश्न नंबर चौदह तक के सभी प्रश्नों को हल करके वीडियो अपलोड कर दिया गया है। यदि उस भाग का वीडियो आप सभी विद्यार्थी नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। इस भाग में प्रश्न नंबर पंद्रह से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो प्रश्न नंबर पंद्रह है, एक समान वैद्युत क्षेत्र ई बराबर दिया गया तीन गुणे दस के पावर तीन आई और यहाँ पे न्यूटन प्रति कूलाम पर विचार कीजिए। इस क्षेत्र का दस सेमी भुजा के वर्ग के उस पार्श्व से जिसका तल वाई जेड तल के क्या है, समांतर है, गुजरने वाला फ्लक्स क्या है। तो यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितना दिया गया है, यहाँ लिखेंगे वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर दिया गया है तीन गुणे दस के पावर यहाँ तीन दिया गया है और यहाँ आई है और यहाँ पे लिखेंगे न्यूटन प्रति कूलाम दिया गया है। अब वर्ग की भुजा कितना दिया गया है, तो लिखेंगे यहाँ पर वर्ग की भुजा, तो वर्ग की भुजा बराबर प्रश्न में दिया गया है दस सेमी है। क्या है, दस सेमी है। तो यहाँ लिखेंगे दस सेमी। अब इस सेमी को जो है किसमें बदलेंगे, मीटर में बदल देंगे। तो यहाँ लिखेंगे दस और सेमी की जगह पे क्या लिखेंगे, दस के पावर माइनस दो हो जाएगा। अब क्या बन गया, मीटर हो जाएगा। अब यहाँ पर जो है एक घात यहाँ पे दिया गया, कितना घात है यहाँ पर, एक घात में से दो घात को घटा देंगे तो क्या बचेगा यहाँ पर, दस के पावर माइनस एक घात हो जाएगा और यहाँ क्या लिखेंगे, मीटर हो जाएगा। तो दस के पावर क्या है, माइनस एक घात और क्या बना, मीटर हो गया। यह किसका मान आ गया, वर्ग की भुजा का मान आ गया। अब यहाँ पे लिखेंगे वर्ग का क्षेत्रफल, तो वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, तो यहाँ लिखेंगे वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है, सूत्र लिख लेंगे यहाँ पर भुजा का स्क्वायर। तो यहाँ सूत्र लिख लेंगे वर्ग का जो है क्षेत्रफल होता है भुजा का स्क्वायर होता है। अब यहाँ भुजा का मान क्या आया है, तो भुजा का मान जो है दस के पावर माइनस एक आया है। अब पावर क्या हो जाएगा, दो घात हो जाएगा। तो माइनस एक का गुणा जब दो में करेंगे तो क्या बन जाएगा, दस के पावर जो है माइनस दो हो जाएगा। और क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है, मीटर का स्क्वायर होता है। यहाँ पे किसका मान निकालिए, वर्ग का क्षेत्रफल का मान निकल गया। अब यहाँ पे प्रश्न में कहा गया है वाई जेड तल, अब क्या लिखेंगे, वाई जेड तल के लिए क्षेत्रफल निकालेंगे। तो यहाँ लिखेंगे वाई जेड तल के लिए, तल के लिए। तो अब वाई जेड तल के लिए जब निकालेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ देखेंगे वाई जेड है, यक्स नहीं दिया गया है, तो यक्स अक्ष को आई कहते हैं, वाई अक्ष को जे कहा जाता है और जेड अक्ष को के कहा जाता है। तो यहाँ वाई जेड जब कहा जाएगा, इसमें यक्स नहीं है तो आपको याद रखेंगे आई हो जाएगा। क्या बनेगा यहाँ पर, दस और यहाँ दो रहेगा और इसके बगल में आई लिख लेंगे और क्या बन जाएगा, मीटर हो जाएगा। तो यहाँ पर ए का मान क्या आ गया, दस के पावर माइनस दो आई। अब आई कैसे आया, जब वाई जेड रहता है तो आई रहता है। अगर मान लीजिए यहाँ पर जेड यक्स रहता, जेड यक्स रहता तो यहाँ पर जो है वाई नहीं है तो यहाँ पे जे लिखते। तो जो यहाँ पर यक्स वाई जेड में जो नहीं रहेगा उसी के अनुसार लिखा जाता है। अगर वाई जेड है तो इसमें यक्स नहीं है तो इसलिए आई लिख देंगे। यक्स के लिए आई होता है, वाई के लिए जेड होता है और जेड के लिए के कैप होता है। यहाँ के कैप भी लगा सकते हैं, यहाँ पर आई कैप भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आई कैप यहाँ पे क्यों लगाया गया समझ में आ गया होगा कि तल कौन सा है, वाई जेड है। अब यहाँ पर फ्लक्स पूछा जा रहा है, फ्लक्स किससे दिखाएंगे, फाई से। और फाई बराबर जो है इसमें सूत्र क्या होता है आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे। तो यहाँ पर समांतर की बात भी कहा गया है तो इसलिए थीटा के जगह पर जीरो अंश लिखेंगे। क्या लिखेंगे, जीरो अंश हो जाएगा। और फाई ई बराबर क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक हो जाएगा। अब फाई ई का सूत्र क्या होता है, तो फाई ई बराबर सूत्र होता है, फाई ई बराबर हो जाएगा यहाँ पर ई ए कास थीटा होता है। क्या होता है, ई ए कास थीटा होता है। अब ई का मान क्या दिया गया था, तो तीन गुणे दस के पावर तीन दिया गया था और यहाँ क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा। और ए का मान क्या दिया गया था, दस के पावर माइनस दो जो है आई दिया गया है। और यहाँ लिखेंगे कास हो जाएगा और थीटा का मान जीरो अंश दिया गया है। अब यहाँ आई में जब आई का गुणा करेंगे तो बनेगा आई स्क्वायर हो जाएगा और आई स्क्वायर का मान एक होता है। तो इसको कैसे लिख लेंगे, अब यहाँ लिखेंगे तीन गुणे दस के पावर ये माइनस तीन घात में से दो घात को घटा देंगे तो एक घात हो जाएगा। और यहाँ का लिखेंगे आई स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि आई में आई का गुणा करेंगे तो आई स्क्वायर हो जाएगा। और कास जो है जीरो अंश का मान क्या होता है, तो कास जीरो अंश का मान एक होता है। अब यहाँ लिखेंगे तीन हो गया और दस के पावर एक का मतलब दस हो जाएगा और आई स्क्वायर का मान क्या होता है, एक होता है और गुणे बगल में एक हो जाएगा। सबका गुणा कर लेंगे तो तीस आ जाएगा। क्या आ जाएगा, तीस हो जाएगा। और इसका मात्रक क्या होता है, तो इसका मात्रक जो होता है न्यूटन, क्या होता है, न्यूटन मीटर का स्क्वायर होता है, न्यूटन मीटर का स्क्वायर। और जो है प्रति जो है प्रति क्या होता है, कूलाम होता है। ये किसका मात्रक होता है, तो फाई जो है ई का जो है मात्रक होता है। तो पंद्रह ए जो है आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया कैसे इसको हल किया गया है। तो इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, जरूर नोट कर लीजिए। तो प्रश्न नंबर पंद्रह का जो बी है, प्रश्न नंबर पंद्रह का भी क्वेश्चन क्या है, इसी वर्ग से, मतलब जो वर्ग पहले था वही वर्ग है, उसी वर्ग, इसी वर्ग से गुजरने वाला फ्लक्स कितना है। मतलब फ्लक्स इसमें भी पूछा जा रहा है, इसके तल का अभिलंब यक्ष अक्ष से साठ अंश का कोण बनाता है। उसमें कोण जो है पंद्रह का ए में जीरो अंश का कोण बना था और इसमें कोण कितना है, साठ अंश का कोण बना है। मतलब जो मान उसमें था सेम मान इसमें रहेगा, खाली कोण बदल गया है। तो ई का मान कितना था, तीन गुणे दस के पावर माइनस तीन था और यहाँ आई था, न्यूटन प्रति कूलाम था। और क्षेत्रफल कितना आया था, तो क्षेत्रफल जो था दस के पावर क्या था, माइनस जो है दो था यहाँ पर, और यहाँ पे जो ये प्लस तीन था, याद रखिएगा ये प्लस तीन है। यहाँ तीन गुणे दस के पावर ये तीन जो घात दिया गया है प्लस में है, और क्षेत्रफल दिया गया था दस के पावर माइनस दो जो है आई था, और क्या था मात्रक मीटर का स्क्वायर है। बस कोण बदल गया इसमें, पहले कोण जीरो था, अब कोण जो है साठ अंश का हो गया है। और इसमें चुंबकीय वैद्युत फ्लक्स पूछा जा रहा है, वैद्युत फ्लक्स किससे दिखाएंगे, फाई ई से, और फाई ई बराबर क्या करेंगे, प्रश्नवाचक हो जाएगा। अब फाई ई का सूत्र क्या होता है, तो अब यहाँ फाई ई का सूत्र लिख लेंगे। तो फाई ई का सूत्र होता है फाई ई बराबर क्या होता है, ई ए कास थीटा होता है। और यहाँ ई का मान क्या दिया गया है, तीन गुणे दस के पावर तीन दिया गया है, और ए का मान क्या दिया गया है, यहाँ पर आई चाहे तो आई भी लिख सकते हैं, आई भी है तीन गुणे दस के पावर तीन, यहाँ आई हो गया, गुणे कर लेंगे दस के पावर माइनस दो जो है आई हो जाएगा, कास कितना अंश हो जाएगा, साठ अंश हो जाएगा। अब यहाँ पे जो है इसको हल करेंगे तो पहले तीन लिखेंगे, दस के पावर तीन घात में से दो घात को क्या करेंगे, घटा देंगे। अब तीन घात में से जब दो घात को घटाएंगे तो कितना घात हो जाएगा, यहाँ पर एक घात होगा, और आई में आई का गुणा करेंगे तो यह बन जाएगा आई स्क्वायर, और कास साठ अंश का मान क्या होता है, तो कास साठ अंश का मान एक बटा दो होता है। अब तीस यहाँ पे तीन में दस का गुणा कर लेंगे तो तीस हो जाएगा, तीस और आई स्क्वायर का मान एक हो गया, गुणे एक बटा दो हो जाएगा। दो से जो है तीस को काट देंगे, क्या बनेगा पंद्रह, पंद्रह एक नम पंद्रह, तो यहाँ क्या हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। तो फाई ई का मान क्या आ गया, पंद्रह आ गया। और इसका मात्रक क्या है, तो इसका मात्रक तो आप लोग जाने गए होंगे इसका मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है, मीटर का स्क्वायर होता है और क्या होता है, प्रति कूलाम होता है। तो प्रश्न नंबर पंद्रह ए और पंद्रह बी में क्या है, बस कोण का अंतर है। उसमें जीरो अंश दिया गया था और इसमें साठ अंश दिया गया है। बस कोण का ही बस जो है इसमें अंतर दिया गया। सेम क्वेश्चन है जो है आपका आंसर जो है जैसे उसको लगाया गया है वैसे इसको भी लगाया गया है, बस उसमें तीस आया था और इसमें पंद्रह आया है। तो प्रश्न नंबर पंद्रह का ए, प्रश्न नंबर पंद्रह का बी आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर सोलह। प्रश्न नंबर पंद्रह, अब देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह का भी इसमें भी प्रयोग है। तो प्रश्न पंद्रह में दिए गए एक समान वैद्युत क्षेत्र का बीस सेमी भुजा के किसी घन से जो इस प्रकार अभिविभाजित अभिविन्या विन्यासित है कि उसके फ्लक्स निर्देशांक तलों के क्या है, समांतर है, कितना नेट फ्लक्स गुजरेगा। तो यहाँ पर भी वैद्युत फ्लक्स की गणना करना है और यहाँ पर बस क्या है, इसमें जो है भुजा का मान बीस सेमी दिया गया है और उसमें भुजा का मान दस सेमी दिया गया है। तो यहाँ पर जो सबसे पहले लिखेंगे ई का मान जो दिया गया है, ई बराबर कितना दिया गया है, तो तीन गुणे दस के पावर क्या था, तीन था, और यहाँ पर आई है न्यूटन प्रति कूलाम है। और यहाँ लिखेंगे वर्ग की भुजा, तो वर्ग की भुजा कितना दिया गया है, तो वर्ग की भुजा जो दिया गया है इसका मान इसमें कितना सेमी है, बीस सेमी है। और प्रश्न नंबर पंद्रह में जो है दस सेमी दिया गया था, इसमें कितना है, बीस सेमी है। और समांतर कहा गया, तो समांतर मतलब यहाँ लिखेंगे थीटा बराबर लिख लेंगे। तो यहाँ पे दिया गया है निर्देशांक तलों के समांतर। जब निर्देशांक तलों के समांतर कहा जाएगा तो यहाँ पे जो है थीटा बराबर याद रखेंगे नब्बे अंश रखेंगे। क्या है, फलक निर्देशांक तलों के, मतलब निर्देशांक तल कैसे बनते हैं, ऐसे, मतलब यक्स एच हो गया या वाई एच हो गया और या जेड एच हो गया। इसको यक्स बोलते हैं, इसको वाई बोलते हैं और इसको जेड बोलते हैं। तो यहाँ कितने अंश का कोण बना है, नब्बे अंश का कोण बना है, इसलिए थीटा के जगह पे क्या लिखेंगे, नब्बे अंश हो जाएगा। अब यहाँ पर फाई ई बराबर क्या होगा, फाई ई बराबर जो है प्रश्नवाचक हो जाएगा। फाई ई का सूत्र क्या होता है, तो फाई ई का सूत्र होता है, पढ़े होंगे आप लोग, क्या होता है, ई ए कास थीटा होता है। अब यहाँ लिखेंगे फाई ई बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ ई का मान जो ई ही रखने दीजिए और यहाँ ए रख लीजिए और यहाँ कास क्या लिखेंगे, नब्बे अंश रख लेंगे। कास नब्बे अंश का मान क्या होता है, तो यहाँ लिखेंगे फाई ई बराबर हो जाएगा और यहाँ लिखेंगे ई ए हो जाएगा और कास नब्बे अंश का मान जीरो होता है। अब यहाँ लिखेंगे फाई ई बराबर, तो ई ए का गुणा जब जीरो में करेंगे तो इसका मान क्या आ गया, जीरो हो गया, इसलिए ई का मान नहीं रखा गया। अगर ई का मान रखेंगे भी और ए का मान भी निकालेंगे और जब जीरो से गुणा करेंगे तो पूरा मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा।
इसलिए जो है ई का मान यहाँ पे न रख करके इसका कास नब्बे अंश का मान रख करके गुणा कर लिया गया है। तो फाई ई का मान इसमें कितना हो गया, जीरो हो गया। तो इसमें नेट फ्लक्स का मान क्या होगा, शून्य होगा। तो यहाँ लिखेंगे अतः, अतः लिख लेंगे, और नेट फ्लक्स का मान जो है क्या होगा, शून्य होगा। नेट फ्लक्स का मान क्या है, शून्य होगा, शून्य होगा। तो कैसे शून्य हुआ समझ में आ गया होगा। बहुत सरल भाषा में जो है बताया जा रहा है, जिसे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आज का वीडियो इतना ही रहेगा, मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।